हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद है बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव दुष्यंत गौतम जी। इस तरह अगर बात करें तो कई सारे राजनीतिक दल निकलकर सामने आ गए हैं जो बहिष्कार कर रहे हैं, कह रहे हैं कि नए संसद भवन के उद्घाटन समारोह में हम नहीं जाएंगे।
देखिए, ये लोग अनेकों अनेक बार बहिष्कार करते रहते हैं, इनसे संसद में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। पहले ही कौन सा संसद के अंदर जो बहस करने के लिए जाते हैं या उनकी मर्यादा को बनाने के लिए जाते हैं, लगातार उसका बहिष्कार करते हैं। आज इनको जलन है इस प्रकार से जो मोदी जी का ग्राफ लगातार बढ़ रहा है, उस ग्राफ बढ़ते हुए ग्राफ के अंदर बौखलाहट है इनके, क्योंकि पार्लियामेंट जो बनी है ये देश का गौरव बढ़ाने के लिए है। कहाँ जहाँ देश को कहा करते थे कि मुगलों की बिल्डिंग है, अंग्रेजों की बिल्डिंग है, देश ने क्या किया, आज देश ने एक पार्लियामेंट बना के खड़ी कर दी है और उसके द्वारा जो करोड़ों रुपए का किराया बाहर जाता था वो भी बचेगा, वो भी इनको बौखलाहट है, हर प्रकार की बौखलाहट इनको है और बौखलाहट के कारण ये बहिष्कार कर रहे हैं। आज ये पार्लियामेंट का बहिष्कार कर रहे हैं, कल को जनता उनको पार्लियामेंट में भेजने का बहिष्कार करेगी।
सर, अगर बात करें तो एक विपक्षी ताकत भी दिखाने की कोशिश है, क्योंकि एक के बाद एक दल जिस तरीके से अभी तक बहिष्कार कर रहे हैं, Congress पार्टी भी लगातार कह रही है कि राष्ट्रपति के द्वारा जो है इसका उद्घाटन होना चाहिए।
जिस राष्ट्रपति का द्वारा कह रहे हैं उसके प्रति तो बड़े बड़े इन्होंने जब प्रधानमंत्री जिनको राष्ट्रपति बनाया था, बड़े बड़े दुर्भावनापूर्ण वक्तव्य इन लोगों ने दिए थे। आज उनके प्रति प्यार जगह, इनको विरोध करना है, खाली विरोध के लिए बहाना ढूंढना है। राष्ट्रपति को बुला लोगे तो कोई दूसरा ढूंढ लेंगे, नहीं तो तीसरा ढूंढ लेंगे, ढूंढना ही ढूंढना है इनको और कुछ नहीं करना है। खाली मोदी जी का बढ़ता हुआ ग्राफ जो विश्व के अंदर बन रहा है उसकी कोई भी इन पास काट नहीं है। और जनता के दिल में जो जगह बनाई है मोदी जी ने, चाहे वह अस्सी करोड़ लोगों को भोजन दे के बनाई हो, कोरोना से बचा के बनाई हो, आतंकवाद मुक्त शासन दे के बनाई हो, और जो भ्रष्टाचार मुक्त शासन देने की बात करी है मोदी जी ने, इनके सबके गले दब रहे हैं। ये बौखलाहट के कारण इनके बहिष्कार बहिष्कार बहिष्कार, इसके अलावा कुछ नहीं निकल रहा।
सर, आपको लगता नहीं कि ये एक विपक्षी एकता दिखाने की भी जो है कोशिश है तमाम सारे दलों की कि बाइकॉट के ही बहाने सही, लेकिन तमाम सारे दल जो एक साथ नजर आ रहे हैं?
ये पार्लियामेंट का विरोध कर रहे हैं, उसका बहिष्कार कर रहे हैं, जनता इनका बहिष्कार करेगी। ये कितना भी एक हो ले, एक तो हो ही नहीं सकते, क्योंकि इनकी नीयत गलत है। इनकी नीयत मोदी जी के प्रति है, लेकिन जनता मोदी को प्यार करती है, इसलिए इनका ये बहिष्कार अपना एक नाटक और ड्रामा, अनेकों बार नाटक और ड्रामा ये कर चुके हैं, पूर्व में भी कर चुके हैं, हर चुनाव से, विधानसभा के चुनाव से पहले भी करते हैं, Lok sabha के चुनाव से भी पहले करते हैं। लेकिन ये भ्रष्टाचारियों की टोली है, अपने एक दबाव बनाने की कोशिश करती है, लेकिन जनता और मोदी जी इनको छोड़ने वाले नहीं है।
सर, आपको लगता नहीं कि इससे जो है कार्यक्रम में कहीं ना कहीं असर पड़ेगा, जो तमाम सारे विपक्षी दल हैं वो नहीं पहुंचेंगे, तो जो एक लोकतंत्र की परंपरा देखने को मिलती है वो नहीं देखने को मिलेगी?
लोकतंत्र की मर्यादा को हम मान के चल रहे हैं, पार्लियामेंट बनाई है, सबको इनवाइट कर रहे हैं, इनवाइट करना हमारा काम है। और लोकतंत्र की मर्यादा को इनसे बचेंगे जिन्होंने आपातकाल लगाया है, जिन्होंने लोकतंत्र की हत्या की है, जो विदेशों में जाके देश का गौरव गिराने का काम करते हैं, उनसे लोकतंत्र की हम इच्छा कर सकते हैं कि लोकतंत्र मजबूत करने का ये काम करेंगे। तो ये तो हमेशा लोकतंत्र के विरोधी में ही गए हैं हमेशा, तो वो उनके लक्षण और खून के अंदर है जिसको वो आज दिखाने की कोशिश कर रहे हैं।
कार्यक्रम में कोई असर पड़ेगा?
कार्यक्रम में क्या असर पड़ेगा? पार्लियामेंट का उद्घाटन भी हुआ है और दो साल अट्ठाईस महीने के अंदर पार्लियामेंट बनकर खड़ी भी हो गई है। विश्व इसको देख रहा है, संसार इसको देख रहा है, जनता इसको देख रही है, क्या फर्क पड़ने वाला है इसमें? आएंगे तो इनको ही लाभ मिलने वाला है, पार्लियामेंट इनका स्वागत करेगी, हो सकता है एक दो लोग जीत के भी आ जाएं।
नहीं आएंगे तो क्या आपका ये कहना है कि नहीं आएंगे तो जनता इनको सबक सिखाएगी और हार का मुख देखना पड़ेगा चौबीस में?
बिल्कुल पक्का है। जो आने अब हमारे जो गौरव बढ़ाने वाली पार्लियामेंट संसद बन रही है उसका बहिष्कार कर रहे हैं, तो जनता देखती है बहिष्कार कर क्यों रहे हैं कि मोदी जी इतना बड़ा काम किया है, देश का गौरव बढ़ा है, हमारे आने वाली पीढ़ी को बता रहे हैं कि देखो देश भी कितना बड़ा प्रगति की ओर बढ़ सकता है, उसका विरोध कर रहे हैं, जनता के भावनाओं का विरोध कर रहे हैं, तो जनता ही वोट देती है उसके लिए और जनता उसका बदला ले लेगी।
सर, इससे अतिरिक्त एक सवाल है, चूंकि आप पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं और नौ साल पूरे हो रहे हैं केंद्र सरकार को, तमाम सारे कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे, कल आप लोग की बैठक भी हुई है पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से, क्या कुछ कार्यक्रम होने वाला है?
देखेंगे ये बड़े हमारा विश्व में देश का बहुत गौरवशाली इतिहास बन रहा है कि हमने नौ वर्ष भ्रष्टाचार मुक्त शासन, आतंकवाद मुक्त शासन और जिस प्रकार से गरीबों का उत्थान किया गया है, विश्व में गौरव बढ़ाने का काम किया गया है देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने। और हम एक राजनीतिक दल के होने के नाते हम हर वर्ष रिपोर्ट कार्ड पेश करते हैं। आज नौ वर्ष पूरे हो रहे हैं, जनता के बीच में हम जाने वाले हैं, हमने जो जो काम किया है उन कामों को लेके जाने वाले हैं। हम आ, एक महीने का उनतीस तारीख को प्रधानमंत्री अजमेर से उसका उद्घाटन करेंगे और उसके बाद में लगातार एक महीने कार्यक्रम चलेंगे। इसमें बुद्धिजीवी सम्मेलन होंगे, लाभार्थी सम्मेलन होंगे, मोर्चाओं के सम्मेलन होंगे, अनेकों अनेक सम्मेलन, मीडिया के साथ मिलना होगा और अनेकों अनेक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स जो भी है दाएं बाएं के सभी लोगों से मिले होगा। जनता तक और बीस से लेकर तीस तक हमारा जनसंपर्क अभियान चलेगा, जो घर घर के जाकर हम उसको बताएंगे मोदी सरकार ने नौ साल के अंदर जिस प्रकार से गौरवशाली इतिहास रचा है, एक विकसित भारत की ओर देश को ले आने का काम किया है, आज संसार में किस प्रकार से पहचान बनाई है, वो जनता के बीच में हम लेकर जाएंगे।
सर, एक आखिरी सवाल, आप उत्तराखंड के प्रभारी भी हैं, कल उत्तराखंड को पहली वंदे भारत ट्रेन मिल रही है, देहरादून से रवाना होगी, दिल्ली आएगी, किस तरीके से देखते हैं?
ये हमारे लिए बड़ा गौरवशाली है, उत्तराखंड के लिए भी गौरवशाली है। हम हरिद्वार जाते हुए सोचा करते थे ट्रेन में किस प्रकार से हम जल्दी आते हैं, वंदे भारत के माध्यम से आप देहरादून चार घंटे के अंदर पूरा कर सकते हैं। और मुझे लगता है फ्लाइट लेके जाने में भी उतना ही समय लग जाता है तकरीबन। और पूरे विश्व देश के अंदर जिस प्रकार से वंदे भारत का जाल बिछ रहा है वो हमारे देश को बढ़ते हुए देश के इतिहास को बताता है। और उत्तराखंड के अंदर प्रधानमंत्री जी अनेकों ने काम किए, चारधाम यात्रा को जो ऑल वेदर रोड जोड़ने का काम की है, हेमकुंड साहब को जोड़ने का काम किया है। प्रधानमंत्री जिस प्रकार से उत्तराखंड का गौरव बढ़ाने का काम किया कि आने वाला दशक उत्तराखंड का दशक होगा, इस प्रकार से उत्तराखंड आगे बढ़ रहा है। हम प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद भी करते हैं। और पूरे देश में बढ़ता हुआ जो आज की तारीख में ये वंदे भारत ट्रेन ही नहीं है, आप देखिएगा दो हज़ार चौदह से पहले के रेलवे स्टेशन देखेगा आप, उनके प्लेटफार्म देखिएगा, उसके जिस समय के प्लेटफार्म के प्लेटफार्म देखिएगा, उस समय की ट्रेन और आज की ट्रेन देखेगा, उस टाइम के ट्रेनों के बाथरूम शौचालय को देखेगा, आज के शौचालय को देखेगा। बदलता हुआ भारत है, इसमें उत्तराखंड भी आगे विकास कर रहा है।
शुक्रिया हमसे बातचीत करेंगे बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव दुष्यंत गौतम, जिन्होंने कहा है कि जो नए संसद भवन के उद्घाटन का विरोध कर रहे हैं उनको जनता सबक सिखाएगी और 2024 में उनको जीतने के लिए लाले पड़ जाएंगे। कृष्ण रोहित के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।